एक खुशनुमा बाचित का मोहल कैसे बनाएं आपके साथ कई बार ऐसा होता होगा कि आपके द्वारा बताई गई किसी बात को लोग आपसे बार बार सुनना चाहते हैं या आपको किसी व्यक्ति की बताई बात सुनने का दिल करता हो यह एक बहुत सांदार तक्नीक होती है ज आपको अपनी कोई ऐसी पुरानी बात सामने वाली बैक्ति से करनी होगी जिसमें आपके जीवन का कोई खास जड़ सामिल हो कहने का मतलब यह है कि जब भी आप किसी से इस तरीके से बात करें एक बार ऐसा हुआ कहकर अपनी बात की शुरुवात करें और ऐसे ही अपनी बात्चीत जारी रखें यह चीजे ऐसी होती है कि सामने वाले का ध्यान बहुत जल्दी आकर सित करती है और यदि आपके पास वाकई में कोई दिलचस्प कहानी होती है जो आपके जीवन से जुड़ी है तो अवसे ही सामने वाले व्यक्ति को और प्रभावत करेंगी इससे आपके बात्चीत को एक नई सकारात मक्ता मिलेगी आपके पास अगर अपने खुद की कोई कहानी या पुरानी बात ना हो तो आप जिस समू में बैठें उसमें से किसी व्यक्ति को उनके जीवन की कोई बात या दिला कर उस घटना पर बात करनी शुरू कर दें इसके लिए आपको अपनी मित्रों से जुड़ी सभी प्रकार की घटना और कहानी के बारे में पता होना चाहिए इस तकनीक को इस्तिमाल करते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि कहानी में बताने वाली बैक्ति की परसंसरा होनी चाहिए कोई भी बैक्ति एक ऐसी कहानी नहीं बताना चाहेगा जिसको उसमें कोई नुक्सान हुआ हो इस तकनीक में फायदा एक और है कि जब वो बैक्ति पूरे समय को अपनी कहानी बताने में पूरी तरह से मस्कूल हो जाए तब आप उस बातचीत को जोड़कर आसानी से जा सकते तो ये तकनीक आपके लिए किसी भी बातचीत को छोड़कर जाने में काफी मद्दगार साव कि किसी के सामने यदि आपको एक सकारात्मक बैक्ति के तोर पर उभर कर आना है तो ये काम आप एक या दो दिन में नहीं सीख सकते हैं इस तकनीक को सीखने के लिए आपको थोड़ी धैर किया आव सकता होगी अक्सर लोग इसी तरह की चर्चाओं में सामिल होना पसंद करत हमेशा कर लोगों से बात करता है और उसकी मुस्कुराइट भी खुल कर आती है इससे सामने वाले बैक्ति को इस बात का पता लगने लगता है कि आप एक सकारात्मक द्रिष्टी को रखने वाले बैक्ति आपके साथ कई बार ऐसा हुआ होगा जब आपको नई दिल्चस्प बात नहीं सोच पाते ऐसी स्थिती में आपका ये जानना बहता वश्चक है कि कैसे आप हर वक्त कुछ ऐसा बोले जो सामने वाले व्यक्ति को दिल्चस्प लगे हमारी अगली तक्निक इसी बारे में है जिसके अनुसार आपको बस इतना करना है कि आपको हर दिन की नमिंतम ख समचार को अपनी बात का मुद्दा बना शकते हैं अक्सर लोग इसी तरह की चर्चाओं में सामिल होना पसंद करते हैं तो इसी के साथ हमारी समरी यहीं समाप्त होती है मिलते हैं अगले सीरीज में तब तक के लिए धन्यवाद